Hello guys, welcome back to another new video. इस वीडियो में गाइस मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपना डिज़ायर स्कोर अचीव कर सकते हो। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स रहती है 58 प्लस की, 65 प्लस की या कोई अनदर डिफरेंट नंबर जो भी आपका हो, बट गाइस कैसे हम वो अपना स्कोर अचीव कर सकते हैं, रिक्वायरमेंट्स अपने फुलफिल कर सकते हैं, कौन सी बेस्ट कोचिंग आपके लिए मैं लेके आया हूँ। वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक वॉच करना। चैनल पे गाइस न्यू हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। सो, सभी स्टूडेंट्स पूछते हैं पीटी क्या है और पीटी में होता क्या क्या है, किस मॉड्यूल्स का क्या फॉर्मूला रहेगा, कौन सा मॉड्यूल ऐसा है जो सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस में रखना चाहिए, प्रिपरेशन किस मॉड्यूल की करनी चाहिए और हर एक पार्ट का फंडा क्या रहेगा, रीड अलाउड का प्रोसेस सारा क्या रहेगा हमारा, क्या हम उसमें स्ट्रेटजी यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम अपना स्कोर बूस्ट कर सकते हैं रीडिंग के अंदर, लिसनिंग और राइटिंग को साथ में लेके कैसे चल सकते हैं। वीडियो में गाइस सब कुछ रहने वाला है, लिसनिंग सेक्शन के बारे में, रीडिंग में, स्पीकिंग और राइटिंग सेक्शन में कैसे अपना स्कोर बूस्ट करें, कौन से बेस्ट टीचर्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ गाइस, और बेस्ट प्राइस रहने वाला है कोचिंग का गाइस। कोई भी हाई प्राइस हमने नहीं रखा है, एक डिसेंट सा प्राइस हमने रखा है कोचिंग के लिए गाइस। तो आप सभी ज्वाइन करना क्लासेस को गाइस, हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं अपनी PTE online classes. So guys आप इधर देख सकते हो जो पीटी ऑनलाइन क्लास हमने रखी है, कोई इसमें ज़्यादा फीस हमने नहीं रखी है गाइस, एक डिसेंट सी फीस हमने आपके लिए रखी है। क्लासेस स्टार्ट होगी गाइस आपकी मंडे टू सैटरडे आपकी क्लास रहने वाली है गाइस। सेशन क्रिएट करेंगे, वन टू वन सेशन करेंगे उन बच्चों के लिए जिन पे हमको लगेगा ज़्यादा फोकस देने की ज़रूरत है हमको, उनके लिए वन टू वन सेशन लेके आ रहे हैं। आजकल क्या चल रहा है गाइस, स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं, इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं और इंस्टीट्यूट में जाते हैं गाइस, लैपटॉप कंप्यूटर पे जस्ट प्रिपरेशन करते हैं, वो डीपली नॉलेज नहीं दे पाते टीचर्स जो हम आपको देने जा रहे हैं। आपने पहले भी मेरी यूट्यूब की वीडियोस देखी होगी गाइस, हम डीपली बताते हैं कि रीड अलाउड का क्या फंडा है, रिपीट सेंटेंस में क्या यूज़ करें, क्या प्रोसेस रहेगा, रीड लेक्चर का टेम्पलेट कौन सा यूज़ करें, और गाइस रीडिंग में ऐसी क्या टिप्स ट्रिक्स रहेगी, या रीडिंग सेक्शन के लिए ऐसा कौन सा अनदर मॉड्यूल ऐसा है जो रीडिंग सेक्शन का स्कोर अपना बूस्ट कर दे। स्पीकिंग सेक्शन पे फोकस दो, रीडिंग सेक्शन पे अपने आप इंप्रूवमेंट आएगी। अगर थोड़ी ग्रामर रूल्स आपको पता लग जाएंगे गाइज और उन पे वर्क करोगे गाइज, क्या पता रीडिंग सेक्शन का स्कोर भी 70 के आसपास या 70 प्लस जा सकता है आपका ईजिली। वन मंथ या वन मंथ प्लस का टाइम ही लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे गाइज। स्टूडेंट पे डिपेंड करेगा आप सभी के लिए एक डेमो क्लास गाइस क्रिएट करूंगा मैं। जो जो स्टूडेंट्स आएंगे कमेंट सेक्शन में आप बता देना मुझे, या गाइस मैं आपको डिस्प्ले पे कुछ नंबर शो कर देता हूँ, यहाँ से आप हमको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। बट गाइस अभी ध्यान से ये चीज़ें आप देखना, जो हमारा स्कोर रहने वाला है, जो भी आप डिज़ायर स्कोर लेके आओगे, सर हमको 58 प्लस चाहिए, 65 प्लस चाहिए। अब क्या कहते हैं इंस्टीट्यूट वाले कि आपको ग्रुप स्टडी में पढ़ाया जाता है, एक एक रीड लाउड आपको रीड कराए जाते हैं, जस्ट आपको हेडफोन्स दे दिए जाते हैं, मार्कर आपको या कोई भी पेपर वगैरह, कोई भी वाइट बोर्ड दे दिया जाता है ताकि आप प्रिपरेशन करो जस्ट। लेकिन वो ये नहीं बताते कि एक स्टूडेंट को कि ये रीड लाउड रीड करने की स्ट्रेटजी आपकी बेस्ट है या बेस्ट नहीं है। ये रिपीट सेंटेंस आप कैसे बोल रहे हो, प्रोनाउंसिएशन, फ्लुएंसी, आपका कंटेंट कैसे जा रहा है कैसे नहीं जा रहा है, ये कोई भी इतना डीपली नहीं बताएगा गाइज आपको जितना हम ऑनलाइन क्लासेस में आपको बताने वाले हैं। कुछ स्कोर्स है गाइज आप स्टूडेंट्स के इधर देख सकते हो, 72 लिसनिंग, लिसनिंग में, रीडिंग में 70, स्पीकिंग में 64 और 75 राइटिंग सेक्शन में। कुछ स्कोर्स मैं आपको और भी दिखा देता हूँ गाइज। फिफ्टी सेवन लिसनिंग में, सिक्सटी सेवन रीडिंग में, स्पीकिंग में सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फोर राइटिंग सेक्शन में। एक दो स्कोर हो रहा है गाइज, ये भी आप देख सकते हो इधर। सिक्सटी वन लिसनिंग में, सेवेंटी वन रीडिंग सेक्शन में, स्पीकिंग में सिक्सटी और राइटिंग में सिक्सटी नाइन। बट गाइज हमको कैसे पता चलेगा पीटी क्या है, पीटी में स्पीकिंग में क्या क्या होता है और राइटिंग में क्या क्या होता है, रीडिंग में और लिसनिंग में, रीड लाउड का, रीड लाउड की इंपॉर्टेंस क्या है। और गाइज हमको ये भी पता चलेगा रीडिंग सेक्शन में स्कोर कैसे बूस्ट करना है स्पीकिंग का यूज़ करके, वो भी गाइज मैं आपको बताऊंगा। बट सबसे पहले मैं एक आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ लेके चलना चाहता हूँ। जो भी रहेगा गाइज अपने टास्क रहेंगे, अपने जो रिपीट सेंटेंस रहने वाला है, टोटल स्कोरिंग सेक्शन है उसका मार्क किया गया गाइज इधर, कितना स्कोर, कितने पॉइंट स्पीकिंग में, कितना रीडिंग में गाइज, और सॉरी रिपीट सेंटेंस लिसनिंग में। लेकिन रीड लाउड गाइज इधर आप देख सकते हो, रीड लाउड कितने स्कोर अपना डिस्ट्रीब्यूट करेगा स्पीकिंग सेक्शन के अंदर और गाइज रीडिंग सेक्शन के अंदर। ये थोड़ा बेसिक इन्फॉर्मेशन आप वीडियो को पोस्ट करके वो यहाँ से वॉच कर सकते हो गाइज। और साथ में गाइज आपको ये भी पता होना चाहिए जो बैंड सिस्टम रहता है वो कैसे हमारा रहेगा, कैसे 4.5 हम 30 36 पे अपना कंपेयर कंपेयर करते हैं, और कैसे आप ये लगा लो 65 टू 73, 58 टू 65। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ये आपको पता होनी चाहिए पीटी के बारे में। बट गाइज जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी या आप ऑनलाइन क्लासेस आप जब ज्वाइन करोगे तब हम एक चैप्टर लेके आएंगे पीटी के ऊपर। जस्ट पीटी का ओवरव्यू लगा लो, या फिर हम पीटी को थोड़ा बेसिक के साथ लेके चलेंगे। पीटीई क्या होता है, पीटीई के अंदर स्पीकिंग में क्या होता है, और आपका राइटिंग सेक्शन में जो दोनों पार्ट आपके उसका क्या इम्पोर्टेंस रहेगा, रीडिंग सेक्शन में क्या इंपॉर्टेंस रहेगी, और गाइस लिसनिंग सेक्शन में।
ये कुछ हम पार्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे और कौन-कौन से पार्ट पे आपको फोकस रखना चाहिए गाइस। फॉर एग्जांपल मैं आपको ना एक जस्ट छोटा सा ओवरव्यू लेके चलता हूँ आपके साथ। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, रीड अलाउड रीड कर लेते हैं, बट वो ये नहीं देखते, उनके टीचर्स ये नहीं चेक करते स्टूडेंट्स रीड अलाउड को रीड तो कर रहा है, वो किस वर्ड को क्या स्पीक कर रहा है और कहाँ वर्ड स्किप कर रहा है और किस वर्ड को कैसे स्पीक करना चाहिए, कितने रीड अलाउड करने चाहिए और किस प्रेडिक्शन फाइल से आपको रीड अलाउड करने चाहिए जो एग्जाम में रिपीट्स के चांसेस बढ़ जाते हैं आपके। ये सभी हम आपको बताएंगे गाइज ऑनलाइन क्लास के अंदर। But repeat sentence guys, repeat sentence कैसे आपको बोलने हैं, कैसे कैच करने हैं, क्या फॉर्मूला रहेगा उसका गाइज और कैसे आप स्पीक कर सकते हो, ये हम आपको बताएंगे ऑनलाइन क्लास के अंदर। इंपॉर्टेंस बता दे, इंपॉर्टेंट बता देता हूँ guys, speaking section, repeat sentence, read aloud, retell lecture, describe image बोलेगा स्टूडेंट्स, स्टूडेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती डिस्क्राइब इमेज में क्योंकि टेम्पलेट आपकी हेल्प करता है। बट जो टेम्पलेट आप प्रिपेयर कर रहे हो, जि-, जिस टेम्पलेट पे भी आपने डिस्कस करना स्टार्ट किया है, क्या आप उस टेम्पलेट को अच्छे से बोल सकते हो? आपकी प्रोनाउंसिएशन, आपका फ्लो, आपका कंटेंट अच्छा जा रहा है उस टेम्पलेट के साथ, तब आप अपनी तरफ से डिस्क्राइब इमेज के वर्ड उसमें ऐड कर सकते हो। बट कभी भी आपको ऐसा नहीं करना है कोई भी रीड लाउड, कोई भी आप टेम्पलेट कहीं से भी उठा लो और यूज़ कर दो डिस्क्राइब इमेज में। आप बोले जा रहे हो अच्छे से, बट कभी भी फ्लो इतना मत बनाना कि वो कैचिंग पावर सिस्टम की कम हो जाए। सिस्टम की कैचिंग पावर भी तभी बनती है जब स्टूडेंट्स के वर्ड उसको क्लियर सुनाई देते हैं। कभी भी ऐसा नहीं करना कि आप सीक्वेंस में जा रहे हो एक, उसका कोई भी पॉजेज नहीं, आप नहीं पॉजेज ले रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, कोई।